अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं NadiyaTanvir और आप देख रहे हैं all about baking by NadiyaTanvir। तो जनाब आज हम ये वाला cake बनाने वाले हैं और ये वही वाला cake है जो हमने कल बेक किए थे, उसमें से आज हम 2 pound ka cake बनाएंगे। अच्छा जी, 2 pound cake के अंदर कितनी क्रीम जाती है क्रम कोटिंग में, फाइनल प्लास्टर में, कितना fudge लगेगा, कितना सोकिंग सिरप जाएगा, इसके अंदर की पूरी measurements मैं आपको बताने वाली हूँ इसी वीडियो के अंदर। नज़रें मेरे हाथों पे रखनी है, मुझे सुनते जाना है, वीडियो स्किप नहीं करनी है, फुल स्पीड पे नहीं देखनी है, क्योंकि फिर आपका नुकसान है अगर तो आप प्रोफेशनल बेकर हैं। लेकिन अगर आप हॉबी बेकर हैं then you can skip, but ना करना ज़रा मुरवतन देख लेना, कुछ नहीं होता। <laughs> अच्छा जी, ये देखिए हमने लिया है जी दूध है, ये कॉफ़ी वाला यानी coffee syrup है। coffee syrup आप पानी से भी बना सकते हो, मैंने ज़रा दूध से बना लिया, अच्छा टेस्ट आ जाता है। आप जो है दूध में आपने ये देखो measurement 160 ग्राम मैंने दूध लेके उसके अंदर हाफ़ टी स्पून मैंने कॉफ़ी का डाला और थोड़ा सा इसमें हाफ़ टी स्पून ही शुगर डाली, ज़्यादा नहीं डालनी, ठीक है। अच्छा, पानी और चीनी का ना और शुगर सिरप का और दूध वाले सिरप का अलहदा वज़न होता है। यह है जनाब हमारा fudge, होममेड fudge जो मैंने आपको बनाना सिखाया हुआ है। Fudge मैं लूँगी 200 ग्राम। अच्छा, यहाँ पे मैंने 200 ग्राम लिया था, लेकिन मैंने एक्चुअली 300 ग्राम डाला था क्योंकि cake जाना था काफ़ी दूर, तो मैंने कहा चलो यार थोड़ा एक्स्ट्रा भी हो जाता है। इस cake की भी मैं अभी आपको स्टोरी बताती हूँ। और दूसरी बात यह है कि ये जो measurements मैं आपको बता रही हूँ ये आप लोगों के लिए ज़िंदगी आसान कर देगा। आप लोग कहते हैं आप ही 2 pound की मतलब एक्यूरेट measurement बताएं। अब मैंने बेकिंग से लेके आपको सोकिंग, मेकिंग हर चीज़ बताने वाली हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं लिख भी दूंगी। अच्छा, जो भी measurements हैं इसमें सोकिंग सिरप जो है वो ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है ना। आप अगर ये नहीं 160 ग्राम है तो आपके cake को ज़्यादा की ज़रूरत हो तो आपको नहीं, आप ही ने तो 160 ग्राम कहा था, इससे ज़्यादा नहीं डालना, ऐसा नहीं करना, ऊपर नीचे कर लेना है अपने हिसाब से। आंखों से देख के आपको आइडिया हो जाए कि cake कितना सोक हो गया कितना नहीं, ओवर सोकिंग नहीं करनी, ठीक है। अब ये होममेड fudge था, इसको मैंने नॉर्मल टेम्परेचर पे ले आई और थोड़ा सा मिक्स मिक्स कर लिया ताकि ये जो थोड़ा सा रनी फॉर्म में आ जाए। अच्छा जी, अब ये देखें इस पर मैंने क्रीम, मेरी पूरी 150 ग्राम क्रीम लगी है क्रम कोटिंग से लेके फाइनल प्लास्टर तक, but depends on the design. अगर यहाँ पे एम वन के फ्लावर होते 2 pound में तो वो तो चला जाता 2.5 pound पे, क्योंकि उसके ऊपर काफ़ी क्रीम लगती है ना, वो तो कम अज़ कम सिर्फ प्लास्टर पे ही 200 ग्राम क्रीम लग जानी थी। तो डिज़ाइन पे बहुत डिपेंड करता है। लेकिन आपका जो 2 pound ka cake है उसका वज़न 1000 ग्राम से 1100 ग्राम के दरमियान हो, इससे ज़्यादा ना हो, ठीक है, वो आपका 2 pound का हो जाता है। अच्छा जी, ये देखें मैंने वॉलनट्स लिए, साथ में मैं चोको हाउस के ये चॉकलेट चिप्स डाले हैं, बेक हाउस से मैंने मंगवाया था। अच्छा जनाब, तो साथ साथ आप देखते रहिए मैं क्या कर रही हूँ। तो जनाब बात यह है कि दोस्ती एक ऐसा नाता है जो सोने से भी ज़्यादा महंगा है, नहीं कीमती है, हाँ वही है। जो अब मैं ना थोड़ी सी पोइट्री में बहुत एक नालायक किस्म की इंसान हूँ, मुझे पोइट्री के ना अक्सर लाइनें भूल जाती हैं। बिलीव करें, अगर कभी मैंने तनवीर को कोई शेर डेडिकेट करना हो ना, ऐसे इजहार मोहब्बत के तौर पे या thank you किस किस बात का कहना हो, मैं कोई शेर सुना दूँ ना, कहते हैं ना तुम ना सुनाओ, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और मुझे बिल्कुल तुम्हारी फीलिंग नहीं फील हुई <laughs> क्योंकि मैं पुट्ठा सुना देती हूँ, सीधा चाहता ही नहीं शेर। अच्छा जी, ये cake आप देख लो जो मैंने आपको कल सिखाया था, इसकी अंदर की आपने टेक्सचर देख लिया, ये इतना ज़बरदस्त cake बनता है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह जब आप बनाओगे बहुत परफेक्ट बनेगा। अच्छा जी, ये cake हमने ऑर्डर किया था जी, इकरा चौधरी हमारी बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली मेम्बर हैं। इकरा चौधरी ने गुजरात से हमें ऑर्डर प्लेस किया और ये पूरा ऑर्डर मैंने हैंडल किया, वरना अक्सर रूबा भी रिस्पॉन्ड करती हैं, लेकिन ये मैंने किया क्योंकि काफ़ी लोकेशन थोड़ी दूर की थी और मुझे टेंशन थी कि डीसी ज़्यादा आ जाएगी और ये सब चीज़ें, लेकिन उन्होंने बहुत कोऑपरेटिव थी वो भी। और उसके बाद मैंने ये ऑर्डर इनका सिंपल वाला ही था, लेकिन ये था कि मैंने उनके प्यार को महसूस किया जो अपनी फ्रेंड मनाहिल से करती हैं, या उनके लिए कितनी उनकी डेडिकेशन है या कितनी सिंसेरिटी है। और वाकई दोस्ती एक ऐसी चीज़ है जिसमें कोई जेलसी, हसद, ये चीज़ें नहीं होती हैं। आप बढ़ते हो आगे, आप अपने प्यार का इजहार करते हो तो आपको उससे मल्टीप्लाई होकर चीज़ें आपको रिटर्न में मिलती हैं। कभी ये नहीं होता कि आपको वही जितना आप प्यार दो उससे उतना ही मिले, नहीं, उससे ज़्यादा ही मिलता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा इनकी फ्रेंडशिप देख के, एक मुझे दिली खुशी हुई और मुझे अपना वक्त याद आया। मेरी भी बहुत प्यारी प्यारी फ्रेंड्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे प्यारी तो मेरी मरियम है जिससे मुझे बहुत प्यार है, और मेरी जो एक नूरजहाँ है कनाडा वाली, उनसे भी मुझे बहुत प्यार है। Noorjahan love you so much, Maryam love you so much. इसके अलावा भी बहुत सारी हैं। और आयशा तो वैसे ही मेरी फूफो भी है, मेरी बहन भी है, मेरी दोस्त भी है और मेरी बेस्ट फ्रेंड भी है। मैं क्या बोलूँ, वो क्या क्या, मेरी सोलमेट भी है। तो Ayesha love you so much. मैं तो कहती हूँ जिससे भी आप प्यार करते हो कह दो, रखो ना दिल में यार, कह दिया करें। हम अपने पेरेंट्स को नहीं कहते कि मम्मा I love you, पापा I love you. I I wish मैं अब्बू को कह पाती अब्बू I love you. उफ, अम्मी को कहती हूँ कि अम्मी लव you, अम्मी आगे से कह देती हैं लव you to, लेकिन अक्सर शर्मा ही जाती है, माएँ शर्मा जाती है। हम बच्चे नहीं शर्माते, शर्माना भी नहीं चाहिए। आपको ज़रूर कहना चाहिए, क्योंकि आप बिलीव करें कि आप किसको कहते हो ना कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, ये एक ऐसा मैजिकल लाइन है कि यकीन माने एक पॉजिटिव एनर्जी जाती है। लेकिन जायज़ रिश्तों में हर एक को नहीं कि हर बंदे को कही जो <laughs> लेकिन ज़रूर कहें। मैं तो ज़रूर कहती हूँ भैया, अपनी सिस्टर इन लॉ को भी कहती हूँ, मेरी नंद है बहुत प्यारी, बहुत अच्छी हैं, मैं जो भी रिश्ता हो मैं ज़रूर कहती हूँ कि भाई कहना चाहिए, ठीक है ना। ऐसे हर बंदा एक पॉजिटिव वे में इस चीज़ को लेता है। अच्छा जी, बातों ही बातों में हमने वॉलनट्स भी डाल दिए और ये मैंने चॉकलेट चिप्स भी डाल दिए। ये मैंने इकरा को नहीं कहा था, मैंने खुद से डाले, उन्होंने मुझे नहीं कहा था। कुछ चीज़ें खुद भी कर लेनी चाहिए ना, हर बंदा डिक्टेट तो नहीं करेगा ऐसे करो ऐसे करो। इंसान को खुद भी किसी के प्यार का एहसास कर लेना चाहिए कि एक बंदा इतनी दूर से ऑर्डर प्लेस कर रहा है तो थोड़ा सा आप भी अगर आगे से मज़ीद कुछ कम्प्लीमेंट्री कर देते हैं तो कोई इसमें बुराई नहीं है। अच्छा जी, ये देखें अब हमारा जो cake है ना, ये हमने इसकी लेयरिंग कर ली थी। अब इसको मैं साइड से कवर कर रही हूँ। जो मेरा fudge था उसके अंदर मैंने विप क्रीम डाली पचास ग्राम, ठीक है। मेरा थोड़ा सा fudge बच गया था, समझो तीस ग्राम fudge बचा था, उसके अंदर मैंने पचास ग्राम क्रीम डाली, अस्सी ग्राम हमारा बना, उससे मैंने इसका क्रम कोट करके फ्रिज में रख दिया। एक तो आपका क्रम कोट भी स्टेबल हो गया, दूसरा आपकी क्रीम भी थोड़ी लगती है। अच्छा ये देखें, भर भर के क्रीम लगाना ये कोई तरीका नहीं है। बेहतर होता है कि आप लोग थोड़ी चीज़ लगाओ लेकिन सुथरी लगाओ, अच्छी लगाओ, नीट लगाओ। अच्छा नीट cake के लिए सबसे ज़रूरी होती है हैवी टर्न टेबल, और उससे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपने अपनी लेयरिंग अच्छी की हो, मतलब आपकी लेयर्स इक्वल होनी चाहिए। अगर लेयर्स इक्वल नहीं है तब भी कोई इशू नहीं है, आप उसे कट करके इक्वल कर सकते हो। और आपने क्रम कोटिंग अगर नीट की होगी तो ही आपका फाइनल आइसिंग या प्लास्टर सेम और अच्छा होगा, ठीक है। अच्छा जी, ये कौन सी मैंने क्रीम यूज़ किया है जी? मैंने विप क्रीम, विप विप और फ्रॉस्टी को मिक्स किया है। अस्सी ग्राम हमने पहले क्रीम ली थी, ठीक है। बाकी हमारी सेवेंटी ग्राम जो क्रीम थी उसको मैंने इस तरह से बीट किया। पूरे सत्तर से अस्सी ग्राम आपने लेनी है। वैसे आमतौर पे सौ ग्राम क्रीम लगती है फाइनल आइसिंग के लिए, 2 pound के cake के लिए। सिंपल डिज़ाइन की मैं बात कर रही हूँ, एम वन वाले रोजेटी डिज़ाइन की बात नहीं कर रही हूँ, उसमें बहुत ज़्यादा जाती है। ये सिंपल डिज़ाइन था, इसके अंदर सिर्फ इतनी सी क्रीम लगी थी, लेकिन आपने जो है आ, आ, मैंने दोनों क्रीम को मिक्स किया पचास पचास ग्राम, तो इससे हमारी बेहतरीन आइसिंग हो गई, ठीक है। अब ये देखें, मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर विल्टन का डाला और इसको मैंने इस तरह से स्काई का एक इफ़ेक्ट देना है। अच्छा ये कलर जब मैंने बनाया ना, मुझे लगा ये बहुत लाइट है। मेरे पास दो तरह के ब्लू हैं, देखने में और लगता है लेकिन एक्चुअली और कलर आ जाता है। ये बिल्कुल बेबी ब्लू कलर आया है। इसके बाद जो आप देखोगे ना, वो मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर, एक बेबी ब्लू ब्लू था ये वाला, अब मैं ब्लू कलर इसमें ऐड किया थोड़ा सा, तो बहुत अच्छा सा इफ़ेक्ट आ गया। अब आप देख लो, इसका मैंने ये जो है फाइनल आइसिंग कर रही हूँ और इसको आपने अच्छी तरह हल्के हाथ से नीट कर देना है। आपके पास ये प्लास्टिक स्क्रैपर्स हैं, ये एक्रेलिक नहीं है, ये प्लास्टिक स्क्रैपर्स होते हैं। इनको आप स्मूदी स्मूदर्स भी कह सकते हो, जैसे कि फ्लेक्सी स्मूदर्स भी कह सकते हैं। अच्छा जी, अब ये देखें जनाब, इसके ऊपर मैंने पाइपिंग बैग में वाइट क्रीम थोड़ी सी लैदा निकाल ली थी, उसको मैं ये क्लाउड्स का इफ़ेक्ट दे रही हूँ। अच्छा, इस cake की मुझे बड़ी टेंशन हो रही थी क्योंकि cake जाना था, एक घंटे की ड्राइव पे जाना था आ, कसूर, तो मुझे टेंशन थी कि अल्लाह खैर से चला जाए। मतलब एक होता है ना इंसान को कि भाई मैंने एसी वाली कार बुक करवाई थी और अब ज़ाहिर है डीसी भी ज़्यादा थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सेफ़ एंड साउंड डिलीवर हो गया और इकरा भी बहुत खुश हो गई और बाकी इंशाल्लाह मिनाहिल भी हो जाएंगी खुश। तो बात सारी ये होती है कि आपका एक फीलिंग होती है ना, कि आपकी सच्ची फीलिंग्स जो होती है ना, वो दूसरों को भी फील हो जाती हैं। अब ज़ाहिर है इकरा कहाँ है, मैं किधर हूँ, लेकिन मुझे उनकी जो एक सिंसेरिटी है अपनी फ्रेंड्स के लिए, अपनी फ्रेंड के लिए, वो मुझे बहुत ज़्यादा फील हुई और मुझे अच्छा भी बहुत लगा ना।
तो अल्लाह ताला इन दोनों को खुश आबाद रखें। उन्होंने ये मैसेज लिखवाया था जनाब, मैंने कहा ये तो भाई फॉन्डेंट से बहुत ज़्यादा हो जाएगा लंबा, फिर मैंने ये एडिबल मार्कर से नीचे लिख दिया था और इनका जी एक हैशटैग भी था मानो इकरू, ये मैंने नीचे लिख दिया था। अभी मैं आपको मोल्ड्स भी दिखा देती हूँ कि भाई मैंने कौन से मोल्ड्स यूज़ किए हैं, हैप्पी बर्थडे मैंने कैसे लिखा और ये मैंने मनाहिल कैसे, मनाहिल किस वाले मोल्ड से लिखा, ये सब मैं आपको दिखा देती हूँ, अभी आप देख लीजिएगा। और जनाब ये इस cake की थी फ़ाइनल लुक। आप मुझे बताइएगा आपको ये cake कैसा लगा। और जनाब आपको मैं साथ में ये भी दिखा दूँ कि नीचे जो मैंने एडिबल मार्कर से लिखा है ये मैंने तीन दफ़ा लिखा। पहले मैंने ये लिखा, ये इतना बड़ा हो गया, ओए होए। फिर मैंने ये लिखा, इतना अच्छा लिखा गया, वो उसके ऊपर पानी गिर गया। तीन बार मैंने लिखा और चौथी दफ़ा फिर जो लिखा गया वो मैंने cake के ऊपर रखा। तो जनाब छोटी छोटी चीज़ों पे बहुत मेहनत हो जाती है। तो जी ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। टू पॉइंट्स की सारी measurements, Baking से लेके सोकिंग, मेकिंग, cream, fudge, हर चीज़ का डिटेल मैंने आपको बता दिया। अगर कोई क्वेश्चन रह जाए you can comment below. और जनाब ये थी इस cake की फ़ाइनल लुक। इसमें ये बुके था कस्टमाइज़, ये उन्होंने बनवाया था और ये हमने साथ भेजा था। और इसके अलावा जो है ये साथ में बॉक्स आपने देख लिया है cake का। और जनाब मैं आपको मोल्ड्स दिखा देती हूँ। ये वाले मोल्ड यूज़ किया था मैंने इकरू मानू लिखने के लिए, जो कि नीचे लिखा हुआ है। और ये मेरा बहुत फेवरेट मोल्ड है, ये मैंने पता नहीं कहाँ से बाय किया था। और ये जनाब ये तो मेरा फेवरेट तरीन मोल्ड है, इससे मैंने लिखा था मनाहिल। ये मुझे बहुत बहुत पसंद है मोल्ड ना, और थोड़ा सा मुश्किल से निकलता है इसमें से अल्फ़ाबेट, लेकिन बहुत अमेजिंग है, बहुत प्यारा रिजल्ट आता है। और ये जनाब हैप्पी बर्थडे है, जिससे मैंने हैप्पी बर्थडे लिखा था। तो जनाब ये थी आज की वीडियो। आप प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर लिया करें। ये मेहनत कश के हाथ हैं, नहीं किसान के हाथ नहीं है, बेकर के हाथ है। <laughs> चलिए जनाब मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। बहुत सारा प्यार मेरी तरफ, इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ मैं हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।